गुजरात के सेशन कोर्ट में 13 अप्रैल को हुई सुनवाई में राहुल गांधी की तरफ़ से ऐसी दलीलें दी गई जिसकी उम्मीद तो शायद जज साहब ने भी कभी नहीं की होगी। वैसे आपको बता दें कि सुनवाई पूरी हो चुकी है और फैसला 20 अप्रैल को सुनाया जाएगा। लेकिन उसके पहले सुनवाई के दौरान क्या हुआ और कैसे राहुल गांधी की तरफ़ से पुख्ता दलीलें दी गई कि कोर्ट रूम में सन्नाटा पसर गया, हम आपको बताते हैं। क्योंकि ऐसा पहली बार ही हुआ होगा कि एक वकील ने कथित तौर पर जज साहब को कटघरे में खड़ा कर दिया हो। जी हाँ, कोर्ट रूम में सुनवाई के दौरान राहुल गांधी के वकील ने ऐसी दलीलें दी, ऐसी दलीलें दी कि सन्नाटा पसर गया। सबसे पहले आप खबर देखिएगा हिंदुस्तान की, इसमें लिखा हुआ है कि जज ने मुझे ढीठ कहा, कठोरता की सजा पर रोक के लिए राहुल गांधी की दलीलें, चुनाव में मिले वोट का भी ज़िक्र। तो राहुल गांधी की तरफ़ से दलीलें दी गई हैं कि जज को तो पहले ही पता था कि अगर मैं दो साल की सजा सुनाऊँगा तो संसद की सदस्यता चली जाएगी, इसीलिए अधिकतम दो साल की सजा सुनाई गई। पहली दलील। दूसरी दलील दी गई है कि जो जज साहब थे वो काफी ज्यादा कठोर थे, काफी ज्यादा सख्त थे। अगर राहुल गांधी का गुनाह इतना ही बड़ा था तो राहुल गांधी पर जुर्माना लगाना चाहिए था, उनको जेल में डाल देना चाहिए था। दूसरी दलील। और तीसरी दलील में कहा गया है सबसे बड़ी बात कि राहुल गांधी को जज साहब ने ढीठ कहा। ढीठ कहने की जरूरत नहीं थी, इस शब्द से परहेज किया जा सकता था। तो ये तो ये वो दलीलें हैं जो कि राहुल गांधी के वकील आर एस चीमा की तरफ से गुजरात की सेशन कोर्ट में दी गई हैं। आप देख सकते हैं कि जहाँ एक तरफ राहुल गांधी हैं कि झुकने के लिए तैयार नहीं है, वहीं दूसरी तरफ उनके वकील ने भी काफी तीखे तेवर दिखाए हैं। तो क्या कहना है वकील का और क्यों ये दलीलें सोशल मीडिया पर वायरल हो गई हैं, क्यों राहुल गांधी की तारीफ की जा रही है, क्यों उनके वकील की तारीफ की जा रही है, हम आपको बताते हैं। देखिएगा, खबर में लिखा हुआ है कि मोदी सरनेम को लेकर दिए गए बयान को लेकर आपराधिक मानहानि के दोषी करार दिए गए राहुल गांधी की याचिका पर गुरुवार को सूरत की सत्र अदालत में सुनवाई हुई। सजा पर रोक की मांग को लेकर 3 अप्रैल को याचिका दायर करने वाले राहुल के वकील ने सीजेएम कोर्ट के फैसले पर रोक के लिए दर्जनों दलीलें पेश की। राहुल के वकील आर एस चीमा ने यहाँ भी ये भी कहा कि राहुल ने केरल की वायनाड सीट से रिकॉर्ड मार्जिन से जीत हासिल की है और अयोग्य करार दिए जाने से अपूर्णीय क्षति हुई है।
तो वायनाड से रिकॉर्ड वोटों से जीते हैं राहुल गांधी। इतनी आसानी से उनकी संसद की सदस्यता चली गई। वहाँ का जो जनता का भरोसा है उसका क्या होगा, जनता का क्या होगी? और उसी के साथ बार एंड बेंच की रिपोर्ट के मुताबिक राहुल के वकील चिया, चीमा ने कहा कि केवल पीड़ित व्यक्ति ही शिकायत दर्ज करा सकता है। उन्होंने कहा कि मेरा राहुल यानी कि राहुल का बयान अपमानजनक नहीं है जब तक उसके संदर्भ से अलग ना पेश किया जाए। बाल की खाल निकालकर इसे अपमानजनक बताया गया। वास्तव में पीएम का मुखर आलोचक होने की वजह से मुझ पर केस किया गया और ट्रायल कठोर और अनुचित था। तो आप देख सकते हैं राहुल के वकील का कहना है कि जो बाल की खाल है उसको जबरदस्ती निकाला गया है, जबरदस्ती का केस लगाया गया और जबरदस्ती ही राहुल गांधी पर कठोर हुआ गया है, सख्त हुआ गया है। क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का केस था इसलिए और भी ज्यादा सख्ती दिखाई गई। तो ये अपने आप में ही वकील की तरफ से दिया गया बड़ा बयान है, क्योंकि जज साहब ने ये फैसला सुनाया और जज साहब के सामने ही जब ऐसी दलीलें पेश की जाएं तो आप समझ सकते हैं कि कोर्ट रूम का, कोर्ट रूम में जो एनवायरनमेंट होगा, जो माजरा रहा होगा, वो कैसा रहा होगा। फिलहाल सबसे अहम दलील की अगर बात करें तो आर एस चीमा की तरफ से कहा गया है कि जो जज है उनको पहले ही पता था कि संसद की सदस्यता चली जाएगी, इसीलिए अधिकतम दो साल की सजा सुनाई गई। क्योंकि आपको बता दें कि अगर दो साल में से एक दिन भी कम हो जाता तो राहुल गांधी की संसद की सदस्यता नहीं जाती, लेकिन अधिकतम सजा सुनाई गई, वो भी अधिकतम सजा तब सुनाई गई जो कि कभी नहीं सुनाई गई है। मानहानि में दो साल की अधिकतम सजा अभी तक किसी को नहीं हुई है। तो कोर्ट रूम में क्या कहा वकील ने इसको लेकर सुनिएगा। हिंदुस्तान में लिखा है कि कोर्ट को ये भली भांति पता था कि अगर सजा दो साल से कम की दी जाएगी तो राहुल गांधी अयोग्य होने से बच जाते। सुनवाई के दौरान ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट पर राहुल गांधी को दोषी करार दिया गया और आधे घंटे के बाद ही उन्हें अधिकतम सजा सुना दी गई। अगर राहुल गांधी का गुनाह इतना ही बड़ा था तो महोदय जी उन पर जुर्माना क्यों नहीं लगाया गया? तो राहुल गांधी के वकील का कहना है कि अगर आप मान रहे थे कि जो कहा गया है, जो बयान है वो इतना ही बड़ा है, इतना ही बड़ा गुनाह हो गया है, तो जुर्माना लगा देना था और जमानत क्यों दी, जेल में डाल देना चाहिए था। लेकिन सिर्फ और सिर्फ दो साल की सजा सुनाई गई और वो भी ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट पर फैसला निकलकर सामने आया और उसी के आधे घंटे, महज आधे घंटे के अंदर दो साल की सजा हो गई और उसके 24 घंटे के भीतर संसद की सदस्यता चली गई। तो कितना बड़ा खेला है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये गौर करने वाली है कि जो राहुल के वकील हैं उन्होंने कितने तीखे तेवर दिखाए हैं।
लगातार दलीलों पर दलील पेश की है। आप देख सकते हैं इन दलीलों से कैसे कथित तौर पर जो जज साहब है वो खुद कटघरे में आते जा रहे हैं। इसी के साथ राहुल गांधी को लेकर वकील ने यह भी कहा, जो आर एस चीमा है राहुल गांधी के वकील, उन्होंने ये भी कहा कि आपने राहुल गांधी को ढीठ क्यों कहा? ढीठ कहने की कोई वजह नहीं थी, बेवजह उनके जो मुवक्किल है उनको अपमानित किया गया। खबर देखिएगा अमर उजाला की, इसमें लिखा भी हुआ है कि जज कठोर थे और उन्होंने मेरे मुवक्किल को ढीठ कहा, यानी कि राहुल गांधी को ढीठ कहा। अदालत में बोले राहुल गांधी के वकील, तो ढीठ क्यों कहा था जज साहब ने, वो भी आपको बता देती हूँ। देखिए खबर में लिखा हुआ है कि जज को लेकर कही ये बात, चीमा ने कहा कि उनके क्लाइंट को सिर्फ आधे घंटे में दोषी ठहरा दिया गया। इस दौरान जज ने कहा कि आपको सुप्रीम कोर्ट ने चेतावनी दी थी, बड़े ढीठ हो, आप कुछ नहीं समझे। चीमा ने कहा कि इतने कठोर शब्दों के इस्तेमाल के लिए मैं माफी मांगता हूं, लेकिन जज को गुमराह किया गया और वह काफी कठोर भी थे। चीमा ने कोर्ट को बताया कि चौकीदार चोर है कमेंट के लिए राहुल गांधी ने नवंबर 2019 को ही माफी मांग ली थी, लेकिन मोदी उपनाम को लेकर राहुल गांधी ने अप्रैल 2019 को बयान दिया। ऐसे में जज को ऐसी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए थी। तो जो सुप्रीम कोर्ट में केस दायर किया गया था उसको लेकर माफी मांग ली थी राहुल गांधी ने, जब उन्होंने बयान दिया था चौकीदार चोर है। फिलहाल उसी को लेकर, उसी को कोट करते हुए जज साहब कहते हैं कि आप तो बहुत ढीठ हो, आपको समझ में नहीं आता है, सुप्रीम कोर्ट ने भी फड़काया फिर भी समझ में नहीं आया। तो इसी पर राहुल गांधी के वकील का कहना है कि ढीठ कहने की कोई ज़रूरत नहीं थी, ज़बरदस्ती में ढीठ कहा गया है। तो इन दलीलों का पूरा लब्बो लबाब अगर आपको बताएं तो देखिए, कहा गया कि जज साहब कठोर थे, सख्ती से सजा सुनाई, उनको पहले ही पता था कि दो साल की सजा पे संसद की संसद, संसद की सदस्यता चली जाएगी, इसीलिए अधिकतम दो साल की सजा सुनाई गई और अगर गुनाह इतना बड़ा था तो जुर्माना क्यों नहीं लगाया गया। तो इस तरह के आप देख सकते हैं कि ये जो संगीन आरोप है, इससे जो जज साहब हैं वो खुद कटघरे में खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल आपको बता दें कि जहां अमित शाह के वकील जो रह चुके हैं 2006 में जज जज मुगेरा, वही राहुल गांधी का केस जज कर रहे हैं। ऐसे में पहले ही उन पर कई सवाल खड़े हो रहे थे और इस तरीके से जब दलीलें पेश की गई तो आप समझ सकते हैं कि कोर्ट रूट में क्यों सन्नाटा पसर हो गया होगा। फिलहाल जो फैसला है वो 20 अप्रैल को आने वाला है। अब 20 अप्रैल को फैसला क्या आएगा क्या नहीं आएगा वो तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल इन दलीलों पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी।